नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में विधानसभा चुनाव अब खत्म हो गया है। कल जो था 10 नवंबर, और उस दिन बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे भी घोषित कर दिए गए, जिसमें NDA ने बहुमत के साथ 125 सीट के साथ बहुमत पाई और बिहार विधानसभा चुनाव में जीत दर्ज की। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि महागठबंधन ने 110 सीट पर कब्जा किया और 110 सीट के साथ महागठबंधन की हार हुई। लेकिन अगर बात यहाँ पर हम करें तो 75 जो विधानसभा सीट हैं, इसमें विधानसभा क्षेत्रों में 75 विधानसभा क्षेत्रों में महागठबंधन के अगर मैं बात करूँ तो RJD की जीत हुई है, तो दूसरे नंबर पर BJP है जिसके चौहत्तर हैं, और अगर मैं जदयू की बात करूं तो जदयू 43 सीटों पर जीत उसने दर्ज की है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि NDA की जीत बिहार विधानसभा चुनाव में हुई और फिलहाल जो अभी हम खड़े हैं वो पटना में खड़े हैं और पटना के जदयू कार्यालय में खड़े हैं, जहां पर आप देख सकते हैं मेरे पीछे धीरे धीरे अब गहमा गहमी शुरू हो रही है। और यहां पर मैं आपको बता दूं ये nitish kumar का दफ्तर है, जदयू का दफ्तर है, और जदयू कार्यालय में धीरे धीरे गहमा गहमी शुरू हो रही है और ये जीत की खुशी है, कार्यकर्ताओं में जश्न का माहौल है। कल से ही जब से नतीजे घोषित हुए थे तब से ही जदयू के कार्यालय में अगर मैं बात करूं, BJP के कार्यालय में बात करूं, NDA में गजब की गजब का उत्साह है, NDA में गजब की खुशी की लहर है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि NDA की जीत भी हुई है, महागठबंधन की हार हुई है इस बार के बिहार विधानसभा चुनाव में। और इस वक्त हम खड़े हैं अभी जदयू कार्यालय में। मेरे पीछे आप देखिए जिस तरीके से धीरे धीरे आप यहाँ पर, मैं चाहूँगा वीडियो जर्नलिस्ट को आप पूरा दिखाइए, यहाँ पर धीरे धीरे सब जो आने लगे हैं लोग, और यहाँ पर और धीरे धीरे जो है अब कार्यकर्ताओं की भीड़ जहाँ पे जमा होने लगी है और गजब का उत्साह देखने को मिल रहा है जदयू कार्यालय में भी और BJP कार्यालय में भी। NDA में गजब की खुशी है और अब बस इंतज़ार तो बस ये है कि मुख्यमंत्री के तौर पर nitish kumar शपथ कब ग्रहण करते हैं। फिर से मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं nitish kumar, अब तक के, अ, अभी तक की जो पुष्टि हुई है हमारे पास। और अब देखना ये है कि nitish kumar शपथ कब ग्रहण करते हैं। हो सकता है कि दीपावली के दिन भी, जो कि महापर्व है, और उस दिन हो सकता है कि कहीं nitish kumar बिहार के मुख्यमंत्री के तौर पर फिर से शपथ लें। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, देखते रहिए NATION NEWS. धन्यवाद।